स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Computer Wednesday में। आज हम लोग बात करेंगे UnderwaterServers के बारे में, तो आइए समझते हैं। तो सबसे पहले समझिए इतना ऊटपटांग चीज़ का ज़रूरत क्यों पड़ गई कि सर्वर है तो सर्वर को पानी के अंदर डुबाने का क्यों ज़रूरत पड़ रहा है। तो बात ये समझिए कि जितने लोग क्लाउड यूज़ कर रहे हैं वो नंबर भागता ही जा रहा है, भागता ही जा रहा है और अभी पूरा परसेंट, ह्यूमैनिटी का परसेंटेज कन्वर्ट नहीं होता, यानी अभी भी स्कोप है बढ़ने का, तो उसका डिमांड बढ़ते जा रहा था। उसका साइड इफेक्ट होता है कि डेटा सेंटर का डिमांड बढ़ रहा है। अब रहा बात कि डेटा सेंटर पावर खाता है कंप्यूटेशन का, चलिए ठीक है, वो ठीक है। प्रॉब्लम ये आता है कि जैसे आप कोई हाइपर क्लस्टर बनाते हैं, चाहे वो फेसबुक हो, चाहे अमेजॉन हो, चाहे वो आपका Microsoft हो, ये सब बिजली तो बहुत खाता है। अब बात है कि उतना ही बिजली के खाता है गर्मी को बाहर डंप करने के लिए, क्योंकि energy can not be created not destroyed. आपका इलेक्ट्रिसिटी गया सर्वर में, सर्वर से कुछ बाहर नहीं निकला तो घूम फिर के सर्वर गर्म होता है, सर्वर को आप फिर ठंडा करो एसी चला के, तो बिल बहुत ज़्यादा आता है। जनरली इसका मेट्रिक कहा जाता है वन परफेक्ट होगा, यानी अगर आप दस मेगावाट खा रहे हो, दस मेगावाट आपका बस काम हो जा रहा है उस दस मेगावाट में। वैसा जनरली होता नहीं है, जनरली वन पॉइंट फोर या वन पॉइंट फाइव तक रहते हैं। उसका मतलब होता है कि अगर वो दस मेगावाट खा रहे हैं तो उसमें चार मेगावाट सिर्फ कूलिंग पे खर्च की जा रही है। तो बात ये समझिए, इससे फ़र्क पड़ता है कि आप जितना Computer डालेंगे उतना ज़्यादा गर्मी बनेगा, उतना ज़्यादा कूलिंग का डिपार्टमेंट है, मतलब रिक्वायरमेंट पड़ेगा। तो किसी को आइडिया है कि भैया कूलिंग बहुत सीरियस आता है, मतलब आप समझ रहे हैं कि दस मेगावाट का आपको पैसा मिल रहा है, चार मेगावाट आप फ्री का खपा रहे हो ताकि उससे सब ठंडा रह सके, और प्लस आप किसी हॉट एरिया में चले जाते हो तो और बैंड बचता है। अ, मतलब इंडिया में बहुत जगह पे लोग सर्वर नहीं बनाना चाहते, कारण क्या है? बस वही है, वही है, इंडिया का एम्बियंट ही गर्म है, लेकिन बात है कि यहाँ पे कंजम्पशन ज़्यादा है तो लेटेंसी आती है, तो इसीलिए सोल्यूशन चाहिए था। सोल्यूशन ये है कि भैया इस सबको अंडर लार्ज वाटर बॉडी रख दिया जाए। लार्ज वाटर बॉडी जनरली या तो सी या तो ओशियन। तो लार्ज वाटर बॉडी क्यों चाहिए? अगर इतना बड़ा लार्ज वाटर बॉडी है तो उसमें हीट आप जो डंप कर रहे हैं उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप छोटा सा पॉन्ड में करेंगे, पॉन्ड इवेपोरेट हो जाएगा धीरे धीरे करके, नदी में करेंगे धीरे धीरे उसका फ्लो खत्म होगा। जैसे कि आप देखे होंगे पिछले साल के सूखा जो पड़ा था फ्रांस में, न्यूक्लियर रिएक्टर्स जो अपना रिएक्टर को ठंडा करने के लिए पानी कर रहे थे, नदी सुखा दे रहे थे। तो इसीलिए इसे लार्ज वाटर बॉडी चाहिए, मतलब कुछ नहीं होगा नदी में भी, लेकिन as a safety, as a precaution की गलती से भी ना हो समुद्र में डालो। समुद्र में इतना ज़्यादा हीट कैपेसिटी कि भैया इसका कुछ नहीं बिगड़ने वाला। तो समुद्र के बारे में डालने के बारे में किसी ने सोचा तो प्रॉब्लम क्या होगा? तो आपको एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, पानी जो होता है ना वेट होता है, और हार्डवेयर जो होता है ना वो हार्ड होना चाहता है, वेट नहीं होना चाहता। तो ये दोनों चीज़ की शादी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो पानी वेट है, पानी को दूर रख दीजिए, हार्डवेयर हार्ड है उसे वेट मत कीजिए, ये समझना बेहद ज़रूरी है। I needed that joke. तो मतलब हिसाब ये आया कि ये तो आपका पहला होगा कि पानी आप उसको नहीं डाल सकते। दूसरा, आपको इसको नीचे डालना है, काफ़ी नीचे। जितना आप नीचे जाएंगे पानी उतना स्टेबल टेम्परेचर देता है, क्योंकि अगर आप सरफेस के आसपास, जैसे मान लीजिए आप एक दो मीटर ही डंप करते हैं, गर्मी में पानी का टेम्परेचर वहाँ थोड़ा बदलता है, ठंडा में थोड़ा बदलता है। अगर आप बहुत नीचे जाते हैं तो वो ईयर राउंड स्टेबल हो जाता है, और वो आप चाहते हो कि भैया एक टेम्परेचर काम खत्म, ना वो बदलने वाला है ना चेंज होने वाला है, वो आप चाहते हो।
फिर आपको पावर और डेटा लाइन जो भी है, यानी कि फाइबर का जो तिड़म लगेगा और बिजली का जो तिड़म लगेगा, ये सब पहले से प्लान करना होगा। ऐसा नहीं कि बाद में बस आप जाके लगा लिए या एस एफ पी या पोर्ट पुल आउट कर लिए, वो सब नहीं होने वाला। एक बार पहले से करके ही डालना पड़ेगा। और हार्डवेयर को आप बाद में एक्सेस भी नहीं कर सकते और सर्विस करना भी बहुत बहुत मुश्किल होगा। असंभव नहीं है, ये बात समझना ज़रूरी है कि असंभव नहीं होगा, लेकिन वो सबका होगा कि भैया बार बार निकालना डालना वो उसके हिसाब से नहीं बनाया जाता। ये सब होता है कि भैया आप डाल दिए एक बार, दो साल बाद इसे निकालेंगे, फिर सर्विस सर्विस किया जाएगा, फिर से डाल दिया जाएगा। दो साल तक आपको उसको छूना नहीं होता है। और सबसे बड़ा सम-, समस्या ये होता है कि बायो लाइफ, यानी कि जिसे हम लोग कहते हैं बार्निकल्स, तो आप देखते होंगे जैसे Microsoft डुबाया था तो वो बार्निकल्स उसके आ गए। अब बात है कि वो एक लाइफ फॉर्म है जो सीमेंट बनाता है, सीमेंट बना के चिपक जाता है, इसीलिए ये किसी भी चीज़ पे चिपक सकता है। टर्टल से लेके वेल से लेके आ, मतलब आपका वॉरशिप से लेके कंटेनर शिप से लेके कुछ भी डालिए उसके ऊपर चिपक जाता है, सीमेंट बनाता है, उसको उखाड़ना बहुत मुश्किल है। अब वो अगर बहुत बड़ा लेयर बन जाता है तो आपका थर्मल कंडक्शन घट घटने लगता है, वो इंसुलेशन जैसा होता है। जैसे हमने बात किया था कि वाटर हीटर पे जो मैंने वीडियोस बनाए थे कि अगर आपका रॉड्स के ऊपर कैल्साइट जमा होने लगता है, मतलब एक डिपॉजिट बन जाता है, तो वो इंसुलेटर जैसा बिहेव करता है और हीटर खराब होता है, इसके साथ भी वही हो सकता है। तो बायोलॉजिकल लाइफ को भी थोड़ा ध्यान में रखना होगा, क्योंकि पानी के अंदर बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिज्म है जो मतलब ऑलमोस्ट सब चीज़ को स्वाहा कर सकते हैं। ऑर्गेनिक लाइफ के बारे में, चाहे वो प्लांट्स हो चाहे एनिमल्स हो, उसके बारे में आपको ध्यान देना होगा। और इसका पूरा करने का दाम आपको इतना रखना है कि जो दाम आप खर्च कर रहे थे कूलिंग के लिए, कूलिंग का एक कॉस्ट आता है, ठीक है, वो कॉस्ट को आप एक्स मानिए, फिर कूलिंग का रनिंग कॉस्ट आता है उसे वाई मानिए, वो दोनों को एक्स प्लस वाई उसके अंदर आपको रहना है। एक्स प्लस वाई अगर मान लीजिए आपका आउटपुट जेड आ रहा है तो आपको जेड के अंदर ही ये सब करना है, क्योंकि उससे ज़्यादा करेंगे तो लोग बोले भाई फ़ायदा नहीं पड़ रहा है, हम बाहर ही रखते हैं। तो प्रॉब्लम है, ऐसा नहीं कि बस किसी ने सोचा क्यों नहीं, किसी ने किया क्यों नहीं, प्रॉब्लम थे बहुत सीरियस सीरियस। तो इसको Microsoft ने इस पर बहुत सीरियसली पैसा डाला इसमें, तो उसका Project Natick करके इन्होंने स्टार्ट किया था। आ, ये मतलब पहली बार ट्राई किया गया था, वो छोटा सा स्टार से ट्राई किया, फिर धीरे धीरे बड़ा करते गए। और इनका डिज़ाइन था टेस्ट बेड के हिसाब से कि भैया हम टेस्ट करते हैं कि क्या ये हो सकता है, क्या ये किया जा सकता है, क्या ये आगे, मतलब एक होता है ना कि सपना देखने से पहले भैया आप ट्राई करके देख लो, तो वो ट्राई किया गया। और इसमें जो प्रेशर वेसल है, जो मतलब आप टैंक देख रहे हैं, वो टैंक मतलब समझिए एक तरह का इंडस्ट्रियल पार्ट है, तो उनको ये सोच के ही बनाया गया था कि हर चीज़ आराम से आप खरीद सको, आराम से मास प्रोड्यूस कर सको, आराम से ट्रांसपोर्ट कर सको। इसीलिए इसका साइज जो है एक कंटेनर शिप के अंदर डाला जा सकता है, ताकि मतलब एक शिपिंग स्टैंडर्ड शिपिंग कंटेनर के अंदर डाल सकते हैं, आराम से शिप कर पाएंगे। और उसके अंदर से हवा निकाल दिया जाएगा और नाइट्रोजन फिल कर दिया जाएगा। नाइट्रोजन क्यों? बात है कि सर्वर में बहुत ज़्यादा बिजली खपत होता है। अब रहा बात कि बिजली जो है वो अगर है किसी भी कंडक्टर में, मेटल में, तो चांसेस तो थोड़ा सा वो पोटेंशियल बनाता है। उस पोटेंशियल के आसपास अगर ऑक्सीजन है, जैसे कि हमारे एटमॉस्फेयर में, वो करोजन धीरे धीरे करता है। तो अगर इसीलिए आप देखते होंगे जब भी कोई नया आप कार्ड निकाले, पीसीआई कार्ड निकाले, वो देखेंगे वो बहुत चमकीला उसका गोल्ड कनेक्शन रहता है, लेकिन धीरे धीरे ऑक्सीडाइज होकर धीरे धीरे, मतलब पूरा ऑक्साइड नहीं होता, बहुत धीरे धीरे, लेकिन उसका कलर बदलने लगता है, वो फिर ब्राउन कलर दिखने लगता है। तो ऐसा समझिए बहुत सारी चीज़ में सर्वर में ऑक्सीडेशन से नुकसान होता है, तुरंत कुछ नहीं होता, लेकिन ये सब सर्वर इतना हॉट रहता है, इतना लंबा टाइम तक चलता है कि उससे फ़र्क पड़ता है। मतलब मुझे भी नहीं पता कि करोजन इनके लिए प्रॉब्लम है, लेकिन है, मतलब लॉन्ग टर्म में अगर आप देखें तो। तो अगर वहाँ से पूरा हवा निकाल दिए, नाइट्रोजन डाल दिए, तो वो समस्या खत्म हो गया।
प्लस इनका मेन था कि भैया मास प्रोडक्शन के लिए सब चीज़ डिज़ाइन करो कि भैया इसे मान लीजिए ये प्रोजेक्ट सक्सेसफुल हो जाता है तो कल को अगर हम इसे 200-400 सर्वर डिप्लॉय करना है तो वो कर पाएँ। और फेल इन प्लेस इनका डिज़ाइन था हार्डवेयर का। तो फेल इन प्लेस का क्या मतलब है? फेल इन प्लेस का मतलब था कि अगर ये ख़राब हो गया बस काम खत्म, वो वहाँ बंद कर दिया जाएगा, किसी और चीज़ को डैमेज नहीं करेगा और काम खत्म। अब दूसरा मतलब जैसे मान लीजिए पावर सप्लाई है तो तीन पावर सप्लाई डाला जाएगा, अगर एक ख़राब होता है उसको मतलब हार्डवेयर में ही ऐसा डिज़ाइन रहेगा कि अगर ये फेल होता है तो इसे आइसोलेट कर देंगे, फिजिकली कोई आके निकालेगा नहीं, फेल इन प्लेस सेफली कि भैया ख़राब हो गया काम खत्म, ठीक है ख़राब हो गया, क्योंकि ऑब्वियसली आप इसको कोई जाके अंदर से आ, नहीं कर सकते, इसको बाहर पानी के निकालना पड़ेगा तभी जाके आप इसे सर्विस कर सकते हैं। तो फेल इन प्लेस जितने भी हार्डवेयर थे सब फेल इन प्लेस लगाया गया था। मतलब कि ये सारे रैक में जो देख रहे हैं हर सिस्टम ऐसे डिज़ाइन किया गया कि अगर बिगड़े तो किसी और चीज़ को ना ले जाए और उसे निकालने की ज़रूरत ना हो, फेल इन प्लेस सेफली रहे। और मेन है कि सबसे बढ़िया वहाँ डालने का फ्री कूलिंग, मतलब इसमें कूलिंग जो है, कूलिंग सिर्फ इसका कूलिंग है कि भैया जो आपका इलेक्ट्रॉनिक से गर्मी निकल रहा है वो चैसी में जाए, चैसी से जो गर्मी निकल रहा है वो समुद्र का पानी ले लेगा। और रहा बात समुद्र का सबसे बड़ा फायदा, वो इतना बड़ा हीट सिंक है, इतना बड़ा हीट सिंक है कि उसका कुछ नहीं बिगड़ने वाला। तो ये उसका टेम्प मतलब ये लोग टेम्परेचर नाप रहे हैं ऑब्वियसली बायोडाइवर्सिटी के हिसाब से, इनको इन्वायरमेंटल रिव्यू के हिसाब से टेम्परेचर प्रोब लगा लगा के नाप रहे हैं। बेस्ट केस में भी इनका टेम्परेचर इंक्रीज आ रहा है वन थाउजेंथ ऑफ ए डिग्री, मतलब ऑब्वियसली वो होगा, समुद्र बहुत बड़ा चीज़ है, उसमें 10-20 मेगावाट, इसलिए समुद्र बोले भाई हमारे नीचे ज्वालामुखी फटता रहता है, हमें फ़र्क नहीं पड़ता, ये सब हुलुलुलु हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये Microsoft ने अटेम्प्ट डाला था। और मतलब उसी देखिए अंदर में ट्रांसफार्मर देते हैं, हाई वोल्टेज लाइन से दिया, उसी अंदर थ्री फेज ट्रांसफार्मर है, उसी से बिजली निकलेगा, उसी से ये सब चलेगा। हर दो दो साल में इसको मतलब निकालें, या मतलब टारगेट ये शुरू में तो दो दो साल का है, लेकिन है कि एंड एंड में पाँच पाँच साल तक का कर दें कि भैया पाँच साल तक उसे छुओ मत। फिर अब एक दूसरी कंपनी की बात करते हैं, इनका इंटरव्यू मैंने दे दिया है, Subsea Cloud करके। ये कंपनी जो है ये सेल करने वाली है सर्विस एज ए बर्थ, मतलब ये आपको एक बर्थ देंगे कि हमारा ये रैक है आप खरीद लो। जैसे कि बहुत जगह पे कंपनी आपको हाइपर क्लस्टर के अंदर आपको वर्चुअल पैकेट सेल करती है। जैसे कि अगर आप अमेजॉन वेब सर्विस में जाएंगे तो आपको क्या मिल रहा है, वर्चुअल यूनिट मिल रहा है जो उनका इसमें है, हाइपर क्लस्टर में है। बहुत सारी कंपनी होती है जो आपको देती है कि भैया ये हमारा बिल्डिंग है, इसके अंदर आप सर्वर लगा दो और इस सर्वर का जितना भी खपत होगा वो हम मैनेज करेंगे, ठीक है। तो ये कंपनी वही काम कर रही है कि हम आपको इस तरह का बर्थ देंगे और ये बर्थ का काम होगा कि हम आपको जो पावर चाहिए, जो फाइबर कनेक्शन चाहिए, ये सारा चीज़ जो भी एमिनिटीज़ हैं वो सब जुगाड़ कर देंगे। और यहाँ पे भी आपको वही करना है, आप हार्डवेयर इसके अंदर डाल दीजिएगा और इसको पूरी तरह से ऑयल सबमर्ज करना है। ये अंतर है। अगर आप Microsoft वाले लिखें वो मतलब उसमें कोई मॉडिफिकेशन नहीं, इसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन चाहिए होगा क्योंकि ये ऑयल फील्ड कर रहे हैं। ऐसा क्यों कर रहे हैं ऑयल फील्ड? क्योंकि ये बहुत गहराई में ले जाना चाहते हैं। ऐसा क्यों कर रहे हैं? बात है कि दुनिया में वॉर होता है, अब वॉर होने के चलते में लोग डेटा के पीछे भागते हैं और अगर किसी का सर्वर का, जैसे मान लीजिए हाइपर क्लस्टर्स को कोई डालता है, उस हाइपर क्लस्टर्स का अगर डेटा निकाल लिया गया, कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर इंक्रिप्शन कैसा है, अगर आप हार्ड ड्राइव निकाल लिए आज नहीं तो कल उसे आप क्रैक कर ही सकते हो। तो इसीलिए होता है कि हार्डवेयर का एक्सेस नहीं मिलना चाहिए, इसीलिए जितने भी डेटा सर्वर्स हैं, जितना भी हाई एंड पार्टी, सब में गार्डेड एरिया है, मतलब ऐसे आप घुस नहीं सकते, गार्ड्स हैं और शूट बहुत सारे जो मतलब मिलिट्री डॉक्यूमेंट्स को डील करते हैं, शूट एट साइट ऑर्डर रहता है, भैया आप गलती से भी नहीं जा सकते, आप गायब कर दिए जाओगे। तो यहाँ पर रहता है कि आप समुद्र के डाल रखा है, कोई इनिमिनेशन आ गया, ले लिया, ढापा मार लिया, तो तो बात है उसके हिसाब से सोचा गया है। तो इसमें ऑयल भरने का फायदा होता है कि प्रेशर इक्वलाइज रहता है और बहुत गहराई तक उतार देते हैं। इनको बेसिकली इतना नीचे उतारना है कि कोई मैंड सबमरीन वहाँ तक नहीं जा पाए। रिमोट ऑपरेटेड व्हीकल जा सके ठीक है, लेकिन मैंड सबमरीन नहीं जा सके, क्योंकि मैंड सबमरीन बहुत बड़ा रहता है, उसमें लोग रहते हैं जो जाके खोल सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं। और रहा बात वो मतलब ज़्यादा सफाई से कोई काम कर पाएंगे, लेकिन इसमें सेफ्टी ये भी दिया हुआ है कि अगर इसका पिन अंदर से डिसएंगेज नहीं किया गया, यानी आपने सॉफ्टवेयर की डाल के डिसएंगेज नहीं किया है और इसे पुल करने का कोशिश की, वो सीधे अंदर का डेटा डिस्ट्रॉय कर देगा। वो सेफ्टी के लिए मतलब ये चाहिए। बहुत सारी कंपनी, बहुत सारी कंट्रीज़ जैसे वेपन्स कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं, उनका डेटा गलती से भी लीक नहीं होना चाहिए और वो सिक्योरिटी लेते हैं। सॉफ्टवेयर सिक्योरिटी अलग हो गया, हार्डवेयर ही मान लिया आपका कोई चुरा लेता है, कोई सिक्योरिटी का मतलब नहीं रहेगा। तो इसीलिए ये उन सीरियस क्लाइंट के लिए है। और ये आ, मतलब अंडर वाटर का जो पूरा सिस्टम है ये अपने हिसाब से डिसाइड कर रहा है कि जहाँ पे पहले से फाइबर हो, जैसे ऑयल प्लेटफॉर्म है ना, बहुत सारे ऑयल प्लेटफॉर्म में फाइबर लिंक आजकल बिछ गया है, आ, बहुत सारा विंड फार्म है, उसमें भी वेदर डेटा के स्टडी के लिए और टेलीमेट्री के लिए डाल दिया गया है फाइबर। तो ये सब कंपनी जो है, मतलब ये Subsea Cloud जो है, ये उसी का फ़ायदा उठा रही है कि वो सब इंफ्रास्ट्रक्चर अंडर सी बन चुका है, उसको उस पर हम पिगी बैक कर लेते हैं। और इसका मेन वही है कि इतना नीचे चल जाओ कि कोई सबमरीन से, मतलब मिलिट्री सबमरीन उतना नीचे नहीं पहुंचे। आ, मतलब रिमोटली ऑपरेटेड व्हीकल पहुंच सकता है, लेकिन वो जब तक इसके लिए खास तौर पे नहीं बनाया जाएगा इसका ज़्यादा कुछ कर नहीं पाएगा। और अगर गलती से कोई मान लीजिए खास तौर का बना लिया, उसको निकालने की कोशिश किया, डेटा सारा अंदर का उड़ा दिया जाएगा, तो कोई टेंशन नहीं है। मतलब सीरियस है, डेटा सिक्योरिटी के मामले में सीरियस है। इनका अप्रोच दूसरा है, ये बर्थ देंगे, Microsoft अपना कर रहा है, ये बर्थ देंगे कि भैया आप उतना लोड मत लो, बस हमारे पास सामान दे दो, हम अंदर समुद्र के नीचे रख देंगे, कूलिंग आपको फ्री का मिल जाएगा। तो बात करते हैं भविष्य में क्या होगा। तो ये समझिए कि technology जो है, यानी कि हमारे सर्वर technology, वो मैच्योरिटी रीच कर रहा है। आप लोग देख भी रहे होंगे कि हमारा सर्वर का जितना हार्डवेयर है उसका गीगाहर्ट्ज़ उतना भाग नहीं रहा है। मतलब शुरू शुरू में बहुत भागता था, 200 मेगाहर्ट्ज़, आहा, 500, आए हाय, 1 गीगाहर्ट्ज़, ओए होए होए, 2 गीगाहर्ट्ज़, क्या बात है, 3 गीगाहर्ट्ज़, ठीक है, 4, अभी भी ज़्यादा 4 पे नहीं चलता, 5 कभी कभार, 6 नहीं हो रहा है सर, सर जी थोड़ा ज़्यादा फूक लिया, नहीं जाएगा वहाँ। और वही समझिए, ये हमें पता चल गया सिलिकॉन का लिमिट पे हम लोग आ गए हैं। मोर्स लॉ डेड हो चाहे नहीं हो, लेकिन अब उस जगह पे पहुंच गया कि ज़्यादा चेंजेस नहीं होंगे। जैसे कि आपका फ़ोन में दो आ, मतलब अगर 2008 से कंपेयर करेंगे, आ, उसके बाद 5 साल बाद बहुत अंतर आता था, सो धड़ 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 चेंजेस हो रहे थे। फिर अब जाके ऑलमोस्ट मेच्योर हो गया ना कि अब ठीक है, मतलब नया फ़ोन ले ले, उसमें थोड़ा सा नया फीचर है, लेकिन ऐसा नहीं लगता कि वाओ, ये हर चीज़ में होता है। तो सर्वर सोचना पड़ेगा, ये तो पूरा चाइना उस पर ही कूद गया है। चाइना सीरियसली ले रहा है कि भैया Underwater Server बनाना फ़ायदेमंद है।
तो technology का जो मैच्योरिटी आ रहा है उसका एक फ़ायदा होता है कि अपग्रेडिंग, जो कॉन्स्टेंटली अपग्रेडिंग के पीछे भाग रहे हैं भैया इस साल अपग्रेड करो, फिर दो साल बाद फिर अपग्रेड करो, उससे भी ज़रूरत कम हो जा रही है। जैसे कि आजकल आप लोग राउटर के बारे में कहाँ सोचते हैं, बहुत कम सोचते होंगे राउटर है चल रहा है, लेकिन एक टाइम था कि राउटर लिटरली लोग हर दो दो साल में बदलते थे, चलता भी नहीं था और technology भी नहीं आ रही। लेकिन अब मैच्योरिटी हो गया तो भाई कोई उतना छेड़ता नहीं है, तो बात वही है। और अप टाइम मिलना, यानी कि वो वहाँ पे है, उसको कोई इंसान नहीं छेड़ रहा, वो चिल मार रहा है और ऑब्वियसली चिल है, तो एकदम अप टाइम अच्छा रहता है। और फेल इन प्लेस सर्वर जो बनाए जा रहे हैं, यानी कि बिगड़े तो आपको छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, तो काफ़ी सारा चीज़ कर लेता है। यानी कि under sea system, sub sea systems viable हो जा रहे हैं कि मतलब अगर Microsoft ऐसा डाल रहा है कि सारी technology के पीसेस डेवलप हो चुके हैं कि इसके अंदर क्या आप ऐसा सर्वर डाल सकते हैं जो दो साल तक आपको छुए बिना चले आराम से, आजकल ये पॉसिबल है। तो चाइना भी कर रहा है, ये उसका अंदर का फाइबर कनेक्शन आपको दिखा रहा है। तो बात वही। और Microsoft ने जो डेटा कलेक्ट किया था वो शेयर किया, तो उस डेटा में आ रहा कि एक एक्स बेटर इनको मिल रहा है, यानी कि इनका मेंटेनेंस कितनी बार इनको, अगर ये सर्वर ज़मीन के ऊपर रहता कितनी बार उन्हें छेड़ने का ज़रूरत पड़ता, वो आठ गुना है, यानी कि वन बाई एट बोलेंगे, मतलब वन एथ इसको मेंटेनेंस चाहिए होता है, मेंटेनेंस बहुत कम हो जाता है। और वही समझिए कि जितनी भी जगह पे अगर आप ऑक्सीजन हटा देते हैं, बिजली वाला चीज़ सब बल्ले बल्ले हो जाता है। फिक्स टेम्परेचर, यानी कि समुद्र के नीचे डाला हुआ टेम्परेचर फ्लक्चुएट नहीं करेगा, चाहे कुछ भी कर लें, अति उत्तम, उससे बढ़िया कुछ ही नहीं। आप लोग देखते हो कि रैम स्टिक में बार बार दिक्कत आता है, कहाँ से आता है? वो टेम्परेचर फ्लक्चुएशन से आता है। अगर वो टेम्परेचर फिक्स हो जाए कि थर्टी डिग्री सेल्सियस थर्टी ही रहेगा, बम बम चलेगा इक्विपमेंट। फिर ह्यूमन इधर उधर मूव नहीं करे। आजकल के इक्विपमेंट में पहले सर्वर्स उतने रिलायबल नहीं होते थे, इसीलिए मतलब पच्चीस छब्बीस लोग लगे रहते थे सर्वर में कि टक जा जा टक टक चेंज करते जा रहे हैं, हार्ड ड्राइव निकालते जा, अब एस एस डी आ गया है, वो ऐसे उतना जल्दी ख़राब नहीं होता। और दो दो साल में आप निकालोगे ही, या चार साल या पाँच साल, और उतने चल जाते हैं आजकल इक्विपमेंट। तो वो सब मिला के, और इंसान गलती करता ही है, तो कभी गलती से कोई ऐसा पी पोर्ट प्लग कर दिया या किसी चीज़ से भिड़ गया, कुछ डिस्कनेक्ट हो गया, वो सब समस्या भी कम हो जा रहा है। तो हिसाब वही है कि Microsoft ने जितना डेटा एनालिसिस किया, हिसाब आया कि फ़ायदेमंद आइडिया है। गाड़ी इन्होंने खोल दिया और धीरे धीरे करके और बड़े बड़े टेस्ट गए, और जैसे ही वो पैरेलल कंपनी आ गई Subsea Cloud करके, वो लोग भी सीरियसली कर रहे हैं। तो ये एक अच्छा औजार है हमारे, और चाइना करने लगा तो समझ लीजिए कि कितना प्रॉफिटेबल चीज़ है। तो बात है कि ये एक अच्छा औजार है हमारे भविष्य के लिए, ताकि बड़े बड़े डेटा सेंटर ला सकें और उनका ठंडा करने का रिक्वायरमेंट कम हो जाए। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन UnderwaterServers के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने को मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आए, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना नापसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कमेंट लिख के मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँ सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।